कि हुआ है तो है कि में हम डिफरेंट टाइप के अबजेक्ट कर सकते हैं हमने अबजेक्ट मोड और एडिट मोड दोनों में अबजेक्ट एडिटिंग देख लिए अभी स्कल्प्टिंग मोड में जाने के लिए कंट्रोल एन प्रेस करेंगे और यहां पर स्कल्प्टिंग में जाएंगे औरेडी एक ओबजेक्ट दिया हुए स्कल्प्टिंग में, ब्रेसिस में यहां different type का ब्रेस दिया हुआ है, हमारा पहला ओबजेक्ट है ड्रो, यहां पे जितने भी टूल्स है, उन टूल्स में एक अलग बात है, जितने भी टूल्स में यह ब्लू दिखाए गये है, वो सारे क सारे टूल्स कुछ ना कुछ एड करते हैं, रेड वाले टूल्स है, वो कुछ ना कुछ रिमूव करते हैं, एरिया रिमूव करते हैं, और अबजेक्ट में से कुछ ना कुछ मूव करते हैं, अपने जो एलो वाले टूल्स है, वो सारे के सारे टूल्स मोडिफिकेशन के लि तो brush की size को हम बढ़ी चोटी कर सकते ड्रेग करके, otherwise right click से भी हो सकता है, यहां से हम radius change कर सकते है, strength पी change कर सकते है, और smoothness भी change कर सकते है, अभी draw कर करके check करते हैं, यहां हमारा उपर की side देख सकते x symmetrically है, हम जो भी ड्रो करेंगे वह एक साइड में दूसरी साइड में भी तरीव के से ड्रॉ होंगा जयसे की यहां पर हम यहां पर इसको हलका हलका सा ड्रो करेंगे तो दुसरी साइड भी यह से ड्रो हो रहा है देखें बढ़िया से ड्रो हो रहा है अभी नीचे वापस तो यहां से भी वहां भी ड्रो होगा दूसरी साइड भी अगर हमने यहां पर y सिमेट्रिकल कर दिया तो y साइड में उपर की साइड में जो भी होगा वो सिमेट्रिकल होगा दूसरी साइड में यहां देख सकते इस साइड किया था तो इस साइड भी हो गया है कि अगर चेड एक्स तीनों को स्यमेट्रीक कर दिया तो जहां पर भी ड्रोग करेंगे तो तीनों डाइरेक्षण में मतलब सब्ग बहुत सारी डायरेक्षन में अपने आप रोग हो जाएगा एक स्वाइए एन चेट तीनों में यहां पे डीख सकते जैसे हम नहीं यहां पर करना चालू कर दिया अगर आपको किसी एक ही ऑफ्जेक्ट पे एक ही जगह पर करना है तो हम इन तीनों को कर सकते तो सिर्फ एक ही जगा पे ड्रो होगा इससे अभी यहां पे हमारा बाइडिफोल्ट टूल से ब्लू है मतलब कि यह कुछ ना कुछ एड कर रहा है यह सर्फेस को एड कर रहा है पर यहां पर अगर हम देखेंगे टूल सेट में तो यहां पर सब्स्टेक का भी ओप्शन है अगर हम सब्स मोड में आ जाएंगे पहले हम सब्स्टेक में एक और चीज़ देखेंगे कि जब भी हम अगर इसको सूपर जूम करते हैं और उसके बाद यहां पर काफी स्क्वेर दिख रहे हैं इसमें हम अगर एप प्रेस करके इसको छोटा कर लें ब्रस की साइज को और उसके बाद यहां पर घुमाए तो कुछ भी नहीं हो रहा है मतलब यह ब्रस बिल्कुल इफेक्ट नहीं कर रहा है तो इसमें हम क्या कर सकते हैं तो यहां पर टूल्स में जाएंगे टूल्स में एक डायनेमिक टोपोलोजी एक अब्जेक्ट है अपना उसको क्लिक करें करेंगे उसको क्लिक करके यहां पर अपना ब्रस का साइज है डीटेल साइज में कितना चाहिए तो हम बारा है उसके जगा पर चार कर लेंगे उसको जितना चाहिए उतना कम कर सकते हैं सब कुछ करके देखेंगे उसके बाद यहां पर स्मूथ कर देंगे इस चैडिंग को तो पूरा का पूरा अपना स्मूथ हो गया अभी हम यहां पर चेक कर सकते हैं यहां पर अपना कि करेंगे तो में पता चलेगा कि कितना माइक्रो लेवल पर सब्डिवाइड हुआ है देखें यहां पर जितना भी हम लोगों को ने काला किया है वो पूरा का पूरा मतलब माइक्रो लेवल पर सब्डिवीजन हुआ है इसका कि इसको और छोटा भी कर सकते हैं कि दो पिक्सेल पर ले जाएंगे तो यह और भी फाइन हो जाएगा अगर इसको हम वायर फ्रेम में देखेंगे तो बहुत ही माइनर है तो इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हैं अभी हम बाकिस सारे टूल्स को भी एक एक करके चेक करेंगी यह बेजिक अमने चो टूल्स और उसका प्रिशेट था उसको देखा बेजिक स्कल्प्टिंग टूल्स हम यहां स्कल्प्टिंग मोड में है थोड़ा से चेंजिस कर लेंगे टूल्स में जाके डानेमिक टोपोलोजी ओन करके इनको स्मूद कर देंगे ताकि हम एफेक्ट अच्छे से दिखे वापस डानेमिक टोपोलोजी ओप कर दी अभी शेडिंग में जाके इसका व्यूपोर्ट कलर अभी वाइट है तो उसको थोड़ा सा कलर चेंज कर लेंगे अपने मुताबिक आप कोई भी कलर रख सकते हूं as you like it अभी सबसे पहला हमारा टूल से डोटूल्स तो डोटूल्स में यहां पे हम स्टेंट बढ़ा के चेक करेंगे ताकि हमें एकजेट उसका इफेक्ट पता चले तो हमने 100% स्टेंग कर दिये तो जैसे हम कहीं भी डोग करेंगे ना तो मैं से डोग कर सकते हैं नोर्मल यह हमारा डोटूल से मेनली इस तरह से बढ़िया से ड्रोइंग बनाता है अभी इसके नीचे दिया हुआ है डोशार्प यहां पर हमने ड्रोइंग बनाए पर इसमें शार्पनेस नहीं है जब हम यहां इस टूल के मदर से ड्रोग करेंगे तो इसके साथ होगी यहां पर चेक कर सकते हैं अभी यह सब्स्ट्रेक में है अगर एड मोड में हमने किया तो यह एड करेगा एरिया यहां पर देख सकते हैं बहुत ही शार्प ड्रोइंग बना रहा है और इसकी स्ट्रेंग्ट अगर हमने बढ़ाई 100% कर दी तो हमें पता चल उसके बाद हमारा टूल से क्ले क्ले भी सेम टाइप कही काम करता है पर यह उपर जैसे कुछ मिट्टी जैसा डाला हो उस तरह से काम करता है जैसे कि यहां पर हम इसकी स्ट्रेंग्ट 100% कर देंगे तो इसका एक्शन ओब बहेवियर इस तरह से चेंज होगा मत्रियल पर कोई मत्रियल पड़ा हुआ है उस तरह से बनाता है उसके नीचे क्ले स्ट्रीप अभी क्ले तो है पर यह स्ट्रीप जैसा बनाता है यह रेंडम था यह स्ट्रीप बनाता है क्ले का उसके बाद हमारे टूल है क्ले थम यह थम की तरह काम करता है जैसे अभी यह इसको यह से घुमा घुमा के चेक कर सकते पुरा का पुरा यह अपने एरिया को डाउन कर रहा है थोड़ आशा वहां से मिट्टी निकाल रहा है अपने सर्फेस में बढ़िया से इफेक्ट दे रहा है उसकी बात बार्याति लेयर की लेयर स्टूल्स इन सब के सिमिलर यह बस यह थोड़ा सा लेयर बनाता है मतलब एक अच्छा सा लेयर बना देता है अगर हम इसको यूज करें तो इसको बढ़िया सी यूज कर सकते हैं और हमारा ऑब्जेक को अच्छे से मनिपूलेट कर सकते हैं इन शोट टाइम में अब अगर यह सब्स्टेक हुआ तो सब्स्टेक में भी बढ़िया सी इस तरह से काम करता है उसके नीचे दिया हुए इन फ्लेट अपना किसी भी सर्फेस को फ्लेटनेस की और ले जाता है जैसे कि यह सर्फेस यह तो यह शार्फ सर्फेस है उसको यह फ्लेटन कर रहा है अगर एप प्रेस करके हम इसका रेडियस थोड़ा सा बढ़ा ले तो हम इसका एक्जेट इफेक्ट पता चलेगा देखिए पुरा का पुरा उस सर्फेस को फ्लेट कर दिया जो सर्फेस पुरा का पुरा शार्ट था यह चेक कर सकते बहार निकाला और फ्लेट कर दिया यहा यह भी फ्लेटनेस की तरह ही काम करता है इन फ्लेट की तरह है हमारा उसके नीचे हमारा क्रीज है क्रीज नाम से पता चलता है पुरा का पुरा क्रीजिंग करता है सो सर्फेस रहता है उसको डिफोर्म करता है इस तरह से यह भी बहुत यूसफुल है इससे काफी अच्छी-ची सीज़े बनाई जा सकती जैसे कि आप देख सकते हैं हमने एक इंसान जैसा चीज बना दिया कि इसको 302 सकते हैं सब्स्ट्रेक्ट करके अगरं कहीं पुए चरों तो इसका गाल बाहर निकाल देंगे देखें अभी हम पर इट्वाले टूल्स में जाएंगे चो टूल्स करते हैं सबसे पहले हम mutta में जाएंगे स्पूसुल्ट में जाएंगे तो Glue करेगा इसको रिमूव करेगा smoothly हम चेक कर सकते हैं पहले जैसा बना रहा है एक दम इन्वर्स है देखिए पूरा का पूरा वापस से surface को healing कर रहा है मतलब पहले जो surface हमारा normal type का था उसके जैसा ही बना रहा है यहाँ पे भी surface टोड़ा खराब type का था उसको भी smooth कर दिया पूरा का पूरा उसके बाद हमारा टूल से flatten यह किसी भी surface को flat कर देती यहाँ पे देखिए बाहर निकला हुआ है अभी हम इसको flat करेंगे थोड़ी इसकी strength बढ़ाएंगे अभी देखो इसको पूरा का पूरा यह flat कर रहा है ठास किसी भी surface को यह flat कर सकता है कि यहाँ पर भी जो surface इसको भी वो पूरा का पूरा प्लैट कर देगा देखिए पूरा का पूरा जो गाल हमने बाहर निकाला था हो गाल को फ्लैट कर दिया है इसने उसके नीचे जो टूल दिया हुए वो है फील का यह किसी भी जगा पर फिलिंग करता है जैसे यहां पर हमने गड़े किया थे इसको फिल कर रहा है यहां पर भी इसको फिल करके इसको सॉप्टन कर देगा अब उसके नीचे दिया हुआ है स्क्रेप टूल इसक्रेप टूल भी सिमिलरी काम करता है बस यह अंदर से पुरा पुरा वेली बना देता है जैसी यहां पर हमारा एक राश्ता यहां पर पुरा का पुरा निकल के इसको वेली जैसा बना देगा मतलब इस सर्फेस के बीच में से अगर हमें वेली टाइप बना ना हो तो इसको एससे गुमाएंगे तो पुरा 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 वेली टाइप बना देगा यहां पर बीच में से एक छोटी सी वेली जैसा बना रहा है देखिए तो हमने सारे बेजिक स्टूल्स देख लिए अभी नेक्स्ट वीडियो में हम एडवांस टूल में जाएंगे हमने स्कल्प्टिंग ने बेजिक स्टूल्स चेक कर लिए मतलब कि ब्लू एंड रेड हमने चेक कर लिए अभी एलो मतलब कि एडवांस टूल्स में जाएंगे सबसे पहले हम थोड़ा ससरफयש बना लेते हैं एडवांस टूल्स में जाने से पहले टोल्स में थोड़ी से स्ट्रेंग्ट बढ़ाके कुछना कुछ बना लेंगे ताके हम एडवांस टूल्स से काम कर पाए रेंडम लिए हम ड्रो कर रहे हैं कुछ भी ड्रो कर रहे है अभी हम टोपोलोजी में जाके इसका स्मूथने सोन कर देंगे टोपोलोजी वापस ओप कर देंगे अभी हमारा फर्च्ट एडवांस टूल से मल्टी प्लैन स्क्रेप इसके मदद से हम मल्टी प्लैन में वेली बना सकते हैं जैसे कि यहाँ पे हमारा दो हाद सब्सक्रेश उसके बीच में हम लोग मल्टी प्लैन में यहां पर वेली जैसा डिजैन बना रहे हैं जिक कर लिए डबल प्लैन में वेली बनाती है जैसे यहां पर आगर जूम करके देखेंगे तो इसका सर्फेस हमें दिखेगा है उसके बाद नंबर आता है कि अमें में पिंच टूल का कनल सार्फेस को रेश करता है कि जहां पर हम थुझे इसके स्टेंग्ट वढ़ा लेंगे अब देखिए यहां पर जो सर्फेस से उसका थोड़ा सा बढ़ा दिया अगर हम यहां पर उसको यूज़ करेंगे तो पता चलेगा स्टेंग थोड़ी ज्यादा बढ़ गई है यहां पर 1.5 कर देंगे अब हमें पता चलता है जैसे यहां पर पिंचिंग हो रहा है उस तरा से शुइंग हो जाता है वह से टाइप कई यहां पर होता है यहां पर में इसको पिंचिंग कर रहा है कि उसके बाद का टूल से ग्रेब अपनी नाम की तरह ही किसी भी चीज को पकड़ता है जैसे यहां पर हमने क्लिक किया और इसको उपर किया तो यह उपर गया कि यह चीजों को बाहर लाने के लिए यूज में होता है इसको आप अपने इस साब से बाहर ला सकते है इसको भी कर सकते हैं अपने साब से है उसके बाद का टूल से Elastic Deform Elastic Deform क्या करता है इस तूल से तो सिर्फ इतना इप्रशन आए पर अगर Elastic डिफोनम ने यूज किया तो पूरा का पूरा पॉर्शन को इलास्टिकली बाहर निकाल के लाता है मतलब कि पूरे डिजन में इफेक्ट करता है इसके बढ़ा लेंगे अभी हमें पता चलेगा इसको उपर उठाएंगे तो इसके साथ साथ यह पूरे पूरे एरिया को भी इफेक्ट करेगा इस तरह से इलास्टिकल इफेक्ट होगा इसका कि उसके बाद वाला टूल है कि स्नेक हुक टूल है वो पी इसी तरह ही एरिया को पकड़ता है और उसको बाहर निकलता है पर यह ज्यादा लंबे तक बाहर तक खीच के जाता है अभी देखिए पूरा का पूरा प्लेन टूट गया इसका रिजन क्या है अगर हमने यहां पर इनप उनको जगा नहीं मिली कि बढ़ाने के लिए यहां पर डाइनेमिक तॉपोलोजी ओन कर देंगे तो यह और अच्छी तरह से होगा जैसे के यहां पर और जगा मिलेगी इसी तरह कि देखिए कि बढ़िया से अभी दिरे दिरे इसको करिक्ते जा रहे हैं कि अपना एक बढ़िया से शेप बन रहा है कि उसके बाद आता है टूल डानेमिक टोकोलोजी ओप कर देंगे उसके बाद का जो हुमारा टूल है ओह है तम यह थम भी इस्तय में इसे कि तरह यह काम करता है पर यह थोड़े छोटे एरिया को एक देंग Tar 1 जैसे कि इसको यह बहार निकालेगा पर यह बहुत शोटे एरिया को ठम बिंग करथाये किसी भी एरिया में यहाँ पर अभी इसके बाद आगे पोज मोड पोज मोड में क्या होगा कि किसी भी एरिया है उनको सिलेक्ट करेंगे जैसे कि यहां पर पीछे की साइड पर कोई एरिया है उसको हमने सिलेक्ट किया सिलेक्ट करके फिर उसको ऊपर की साइड या बाहर की साइड इसे घुमा सकते हैं इस तरह से पूरा का पूरा एरिया को इस तरह से इसको सिलेक्ट कर लिया और अभी इसको और थोड़ा घुमाएंगे इस तरह से तो देखिए पूच जैसा बन गया अपने ड्रेगन का कर दो उसके जिसके यहां हमारा टूल आता है वह anगज डा सीन्ट टूल जैसे कर दो है वो भी सी तरह से क्रीजिंग कर देता है पूरा का पूरा इर्या को कि इसके में स्टेंग्ड बढा के चेक करेंगे तो हम वह भड़िया से दीखीगा पूरा का पूरा एरिया को एसे पूरा का पूरा नजिंग कर देता है उसके बाद हमारा आएगा रोटेट टूल अपने नाम की तरह ही रोटेट करता है चीजों को जैसे कि यहाँ पर यह प्रचन ये यहाँ पर हम क्लीक करके अंचक इसको गुमा सकते इस तरह से पूरा का पूरा इसको यह खुमाएगा अगर यहाँ पर क्लिक करके रोटेट बढ़ाएंगे ना तो इसकी स्ट्रेंग्ट बढ़ाएंगे ना अगर वन है इसको 1.5 कर देते तो यह और ज्यादा खुमाएगा तो हमने सारे एडवांस तूल इसमें चेक कर लिए है नेक्स्ट में हम मास्किंग चेक करेंगे बाकी के एडवांस तूल और एंड मास्किंग हमने सारे चेक कर लिए हमें अभी हम मास्किंग टूल पर जाएंगे सबसे पहले स्कल्प मोड में आ जाएंगेख यहां पे नीचे पेले वाले के नीचे यहां पर ब्लेक और वाइक कुछ दिए हुए है यह masking tools मास्किंग tools किस तरह से काम करते वह एक बात चेक कर लेंगे सब पहले हम यहां से mask लेंगे और यहां पर थोड़ा सा randomly ड्रो कर देंगे कि यहां पर हमने रेंडम ली थोड़ा से ड्रोग कर दिया अभी इसकी स्ट्रेंग्ट हम थोड़ी से बढ़ा लेंगे कि बढ़िया से हो गया अपना यह अभी हम यहां पे कोई वोड टूल लेके चेक करेंगे मास्किं किस तरह इफेक्ट करता है तो हम अपना नॉर्मल टूल लेंगे ड्रोग तो ड्रोग लेके हम यहां पर इसके आज पास और इसकी उपर ड्रोग करने का ट्राय करेंगी हम देख सकते हैं जहां पर मास्किंग नहीं वहां पर नहीं हो रहा है मलब मास्किंग है वो किसी भी टूल को प्रिवेंट कर रहा है यहां पर कोई भी टूल ले लेंगे तो मास्किंग के ऊपर काम नहीं करेगा पुरा कपुरा अभि यहां पर तो हमने चेकंग कर लिया कि masking जगा पर कोई भी टूल काम नहीं करत है यहां पर इक mask का मेनू है उसमें जाके हम invert mask कर सकते हैं अभी हम बांकी की जो जगा है वहां पर कुछ समर्ष है रहे हैं देखिए जहां पर मास्क दिया था उसके एक्जेटली इन्वर्ट हो गया अभी यहां पर आखे उसमें थोड़ा सा चेंजिस कर सकते हैं देखें तो यह मास्क इन्वर्स अभी मास्क में और एक ओप्चन है फिल मास्क उससे पुरा पूरा और अपना मास्क में आ गया अभी इसमें कहीं पर भी हम जैंज नहीं कर सकते हंड्यट पर्षेंट एंअ मास्क हो गया इसके निचए और ओप्षन है clear mask इससे अपना पूरा object एडिटेबल हो गया और अपना mask clear हो गया अगर गलती से हमने कहीं और जगा पे mask लगा दिया हो जहाँ पर आपको edit करने की ज़रोध पड़ी है तो आप पूरा का पूरा mask हटा सकते हैं उसके नीशे है box mask box That box mask का option यहाँ नीचे भी दिया हुआ है पर यहाँ पे मास्क सारे option मिल जाते यहाँ पे box mask का option दिया हुआ है कि यहां से हम सेलेक्ट कर लेंगे और यहां पर एक बॉक्स बना लेंगे इस तरह से हम देख सकते हैं पुरा का पुरा यहां पर दूसरी साइड पी ऐसा बॉक्स बन गया है और यह बॉक्स के अंतर हम कुछ भी चैंजिस नहीं कर सकते हैं बॉक्स मास्क की जगह पर अगर प् एभी मासक आमने चेक कर लिया और मासक के सारे के सारे टूल्स भी हमने लपक चेक कर लिये हैं अभी मासक के नीचे हाइड का टूल है बोक्स हाइड तो बोक्स हाइड पर क्लिक करेंगे तो यहां पर हमें जो भी एरिया को आपको हाइड करना उसको हम कर सकते हैं कि यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो यह पुरा का पुरा एरिया हाइड हो गया यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो यह पुरा का पुरा एरिया हाइड हो गया इसका यूज क्या है कि मानले आपको किसी सिर्फ आखों पर ही काम करना है तो हम कैसे करेंगे तो बाकी के सभी एरिया को ह कर सकते हैं तो हमारा पूरा का पूरा उब्जेक्ट वापस आ गया कि इस तरह हमने सारे मास्किंग टूल्स चेक कर लिए कि सकल्प मोड में हम लोगों ने चेक कर लिया कि यहां पर कि मास्किंग केसे करना है वह सब हमने चेक कर लिया अभी एक और ओप्शन है फैस सैट्स फैस क्या करता है तो बेसिकली वह एक टाइप का मास्क है पर वह मठींम मास्क होता है ये हैं यहां पर ड्रो करना श्रूं करता हूं तो यह एक ग्रीन कलर का ड्रो होना चलू हो गया कि अगर प mikä उसको क्लर नहीं रहा और एक कलर आ गया एक भी कलर बदल गया है और यहां पर हम अगर तीसरी जगा पर या चोथी जगा पर बदल जाएगा यहां पर तो एसा क्यूं हुआ तो अभी अगर हम चेक करतना है तो किसी भी एक कलर पर जैसे कि हम यह कलर ही इस पर हमने अपना करसर रखा और अगर एच प्रेस किया तो बाकि सब कुछ गायब हो गया और अपना वही कलर हमें दिखाई दे रहा है वापस से अगर हम अल्टर एच क्लिक हमारा पूरा-पूरा अबजेक्ट वापस आ जाएगा यहां हम यहां से फैर्स इससे मैं में से भी वापस ला सकते हुए SHOW ऑल फैस से के कि यहां पर मैंने एक प्लिक किया और एच प्रेस किया इसे बेनिफिट के रहे ता हमारा जो भी है क्य nell रहे हैं एडिटिक करना है तो यहाँ पर अदितिंग जाके यह इस पर कुछ इंदितिंग करते हैं अभी एक प्कें कर रहें बाकि किसी भी चीज़् पर ओड़ीडिक नहीं हो रहा है यहाँ पर हमने पुरा पुरा एडिटिंग कर लिया कि अभी अल्टर एच प्रेस करेंगे तो हमारा पुरा का पुरा ऑब्जेक्ट आजेगे देखिए यहां पर दो ही फेस्ट पर एफेक्ट हुआ है बाकि किसी भी फेस्ट पर एफेक्ट नहीं हुआ है हawareइं अगर हमने यहां पर शीफ्ट फह प्रेस किया तो बाकि के अल्टर एच प्रेस करके अपना वापस आज जैसे कि यह एक color है इस पे उने mouse रखके shift h press किया तो यह चला गया पूरा का पूरा दोनों साइट से अभी वापस से ultra edge करके या w press करेंगे न तो भी अपना शोल का option आएगा उस पर क्लिक करेंगे तो सब कुछ दिखा देगा वापस से अभी shift plus w press करके अगर हम drag करेंगे तो एक box type का आ जाएगा पूरा का पूरा ड्रो तो इससे हम multiple area और ज्यादा area cover कर सकते हैं पूरा का पूरा area भी cover कर सकते हैं तो अभी यहाँ पे एक option है अपना की यह इन दोनों को divide कर दिया है color को पर अगर हम इस पर यह अपना mouse रखके एच प्रेस करें तो अभी यह दिख रहा है मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि यह भले ही इसके बीच में कोई अलग color आ गया है पर यह दोनों connected है है पुरा पुरा वापस ले लेंगे अभी तो इसका multiple mask में यूज कर सकते हैं और इसमें editing भी उसी तरह से बढ़िया से editing कर सकते हैं क्या आप कोई एक particular area को cover करके उस पे काम कर सकते हैं यह multiple mask option है जिससे हम multiple जगा पे अलग-अलग time पे कर स कि अधिया है कि फोटोशोप में इस तरह हम custom brushes बना पाते हैं कि उस तरह blender में भी बना सकते हैं कि तो हम यहां पे भी एक custom brushes बनाएंगी custom brushes के लिए हम पहले एक और work में जाएंगे यहां पे उपर की साइड हम प्रेस करते ही वहां पे हम एक plus का button मिलेगा उस पे click करने से यहां आगे थोड़ा से लेने से एक और screen निकलेगी अभी इस screen में हम एक painting बनाएंगे उस painting के लिए image editor में जाएंगे ओके अभी हम एक new image ले लेते हैं नाम देते हैं custom brush यहां पे हम साइज है उसको double कर देंगे star 2 अब वहीं size में भी बना सकते है आलफा हमेशा ओन होना चाहिए यह चेक कर लेना यहां पे हम click करते ही हम एक new brush मिल गया अगर यह पूरी black screen हो गए तो scroll wheel को scroll करके अपना normal size में ला देंगे यहां पे हमें painting बनानी है अभी तो यहां पे कुछ नहीं दिख रहा है तो हम क्या करेंगे यहां पे view का option है वहां जाके paint में जाएंगे paint में जाते ही and press करने से यहां पे अपना पूरा menu आ जाएगा और टी प्रेस करने से अपना टूल्स आ जाएगा तो यहां पे टूल्स में हमने brush लिया हुआ है यहां पे radius को हम बढ़ा सकते है तो 50 है तो उसको 200 के रहां ले जाते strength अपनी 1 है ओके है यहां पे color हम जो चाहे वो ले सकते है अभी हम अभी के लिए हम उसको थोड़ा सा radius टाइप रखेंगे अभी end press करने से menu चला जाएगा और यहां पे हम एक बहुती simple face बना लेंगे smiley type हमने smiley बना लिए अभी इसको हम सेव कर सकते हैं यहां पे option में जाके इमेज के option में जाके हम यहां पे इसको सेव कर सकते हैं सेव करके यह हमारे आखे थोड़ी बड़ी कर देते हैं अभी है इसको यह पर close करेंगे close करने के लिए यहां पे plus का सिम्बोल जब आता है तब इस साइड में प्लस का सिम्बोल जैसे आता है इस साइड में एक एरो के आनी चाहिए यहां पे जैसे एरो के आएगी हम थोड़ा आगे करेंगे तो यहां पे हमें एक बड़ा एरो दिखेगा और उसको ओर लेप का ओप्षन आएगा तो हम क्लिक करते ही ओर लेप हो जाएगा अभी यहां पेंप्रस की साइज एफ दोड़ी स्टोटी कर लेंगे भुप्ट बड़ी साइज यह इसको उटि कर ली अभी यहां जो भी फोगर उसमें न्यू निशेर गा 500 प्रेक्चिंड में अपने पास ट्रैक्चर आ गया एख कर सकते हैं आप इस में से जो भी अब चेंचेंच तो करना है Josa我 कर सकते हैं यहाओ पी टिल्टेट का ओप्चोन है eth Lauren हैं प्रेंटिंग के लिए हमने ड्रो का ही मेनू लिया हुआ तो यहाँ पहले हैं तो यहाँ पेब देखेस किया तो यहाँ पर अपना समाइलीक हैस आगया यहाँ पे देखिए अपना स्माइली prof outbreak में बड़ा हुआ थाके छसे से दिख पहेए यहां पर देखिए पूरा का पूरा smiley face आ रहा है और अपना smiley face में बड़ा हुआ अभी यहां पर बाकी के जो option है उसमें मगर चेक करें तो पहले सबसे पहले इसको smooth कर देते हैं उसके बाद यहां पर option है पहला option है tilted का उसकी यहां पर view plane ले लेंगे तो view plane में थोड़ा सा अलग तरीके से होगा पूरा का पूरा हम drawing कर रहे हैं वैसा लगेगा हमें यहां पर दूसरा option है area plane का यह पूरा का पूरा एरिया को एरिया में यह बनाएगा तो इसमें भी हम जैसे painting करते हैं वैसा ही लगेगा हमें पर अगर एक ही जगा पर हम क्लिक करते हैं तो हमें smiley face जैसा ही दिखेगा पर इसे हम नोर्मल पेंटिंग इस तरह से कर सकते हैं उसके बाद tilted तो हमने चेक करी लिया है सबसे पहले tilted में नोर्मल अपने condition में जिस तरह से होगा उस तरह से यह smiley face बनाएगी तिल्टेट के पिछे 3D 3D में अगर हम देखेंगे तो अगर नोर्मल प्लेन पर हम घुमाएंगे तितना ज्यादा इफेक्ट नहीं आएगा पर अगर जो 3D ओप्शन वाला है वहाँ उसे रिया में करेंगे ना जहां पे प्लेन अपडाउन है तो वहां पे उसका इफेक्ट ज्यादा दिखेगा में 3D में कि 3D के बाद ऑप्शन है रेंडम का तो ये रेंडम हम कहीं पे यह से घुमा रहे है रेंडमली होगा ये काम सारा कि अए गुए 3 3D बाद अपना रहेगा a ten-sil step एक अपने को तेस दीख रहा है अभी उसके लिए राइट कड़ करके इसको हम इ脆से यहाँ पर गुम आ सकते कि यहां पे अपना पोर्शन यह पर आता है उतना पॉर्शन ही अपना उसके उपर आता है और यहां पर यहां पे इसके ऊपर पर पौन सिंधा को जैसी यहाँ पर हमें बढ़िया से दिख रहा है। कि यहाँ पर अपना जितना भी स्टेंसिल वाला एरिया देओ वही एरिया को reference सन्यार कर रहा है । टे है पेंटिंग अभी वापस राइड क्लिक करके स्टेंसिल को साइड में ले जाएंगे स्टेन्सिल में काम करने के यहंगर हम कंड्रोल राइट क्लिक करंगे तो इसको हम गहुमा सकते हैं और अगर टो कि शिफ्ट प्लस राइट क्लिक करेंगे तो इसको हम आगे पीछे करने से छोटा बढ़ admire यहाँ पर देखियों स्अंधे मदद से में कितना बढ़िया स्माइली फेष मना दिया है इस तरह से आप कोई भी ब्रास बना सकते हैं हमने सबसे सिंपन स्माइली फेष लिया हुआ था आप कोई और भी फेस के साथ ये ट्राइ कर सकते हैं जो भी आपको पेंटिंग पसंद हो जब भी हम किसी ओब्जेक्ट में स्कल्प्टिंग करते हैं तो इसके अंदर बहुत सारी एक्स्टा मेश एड हो जाती है तो उसे कंट्रोल कैसे करें इतनी सारी मेश के साथ हम उसका इनिमेशन नहीं कर सकते वो बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है तो उसके लिए हम इसके अंदर उसका री मेशिंग कैसे करेंगे वो चेक करेंगे सबसे पहले हमारे पास ओब्जेक्ट है उसके अंदर हम थोड़ी बूट डिटेलेट कर देंगे कुछ भी आप ही डिटेल डाल सकते हैं इसमें कोई ऐसा नेक यही डिटेल डाल नहीं है आप अलग भी डाल सकते हैं मैं मौंस्टर टाइप कुछ बना लेता हूं जिसके अंदर हमें बहुत सारी मेश्ट दिखे झाल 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 हुआ है कि हमने बहुत सारी मेश कर दिये इसमें अभी और भी बहुत कुछ कर सकते हैं तो हमने एक छोटा सा क्योट सा मॉन्स्टर बना लिया है अभी हम इसका रिमेशिंग कैसे करेंगे वह चेक करेंगे सबसे पहले इसका अभी मेश की एक चेक करते हैं अभी देखिए इसकी मेश यतनी कोंप्लिकेटिट हिसका इनिमेशन बनाना ना के बराबर है वाल इसका इनिमेशन नहीं पाएंगे इतनी शारी मेश के साथ हमें पता ही नहीं चलगा इसको कैसे घुमाएंगे अभी हम जाएंगे object mode में object mode में सबसे पहले हम इसका duplicate बना लेंगे shift D press करके shift D अभी इसका duplicate बन गया है इसको select करेंगे और shift D press करेंगे duplicate उसका बन गया है अपना original को अभी छुपा देंगे ताके में में रिमेशिंग का comparison पता चले अभी यहां पर देखिए इसका जो मेंश कंडिशन है मेंश कंडिशन तो हमने चेक की है मतलब इतने बहुत ही complicated मेंश है तो इसका रिमेशिंग हम कैसे करेंगे रिमेशिंग में जाने के लिए यहां पर ट्राइंगल दिख रहे है उल्टा उस पर क्लिक करेंगे उस पर क्लिक करती यहां पर रिमेश का ओप्षन आ रहे है नीचे की side में उस पर क्लिक करेंगे अपने पास दो ऊप्षन रहता है एक वोक्षल है और दुसरा code है पर सबसे पहले हम वोक्षल में चेक करेंगे वोगजल में उसका क्या कंडिशन रहता है तो यहां पर फिक्स पॉल से फिर प्रिजर वोल्यूम एसारियम यह से रखेंगे एक और एड कर देंगे स्मूथ नॉर्मल ताकि स्मूथ हुआ आजाए अभी की कंडिशन चेक करेंगे तो यह इस तरह का हमारा मेश है तो अभी हम वक्सेल रिमेश करेंगे आपकी कंप्यूटर स्पीड के मुताबी के काम करेगा तो यहां पर क्लिक करते ही देखिए पूरा का पूरा स्मूथ होगे क्या डि देख सकते हैं पूरा का पूरा इसका कंडिशन बदल गया पर अगर आप इसको अभी एडिक मोर में जाके चेक करेंगे तो आपको इसका मेंश की कंडिशन पता चलेगे कि बहुत ही ज्यादा स्मूथ होगे अगर कंट्रोल जेड़ प्रेस करते तो आपको पता चलेगा एडिट मोर में जाएंगे तो एडिट मोर में इसकी अभी की मेंश की कंडिशन ऐसी है पर इसका एक बार ऑबजेक्ट मोर में ये काम करेगा वोक्सल लगा किने के बाद अभी मेंश की कंडिशन चेक करेंगे तो इसमें काफी बदलावाया है इसमें और भी एडिट कर सकते जैसे कि यहाँ पे अपनी 0.035 उसको बढ़ाएंगे और 35 कर देंगे अब ही वापस से वोक्सल देंगे तो देखिए इसका पूरा का पूरा मेश की कंडिशन बदल गया है एडिट मोड में जाके चेक करेंगे तो देखिए मेस बहुत ही कम होगी बहुत ही ज्यादा कम होगी इतनी ज्यादा में कम नहीं करनी थे वापस से कंट्रोल जेड में प्रेस करके इसका नॉर्मल कंडिशन में लाएंगे यह अपना नॉर्मल पहले की कंडिशन है अगर आप इस कंडिशन में नहीं ला पाते हैं तो अपना यहाँ पर कोपी किया हुआ है उसका चेक कर लेना अभी हम कोड में जाएंगे कोड में जाती सारे ओप्शन गया भोगए यहाँ पर नीचे सिर्फ एक कोड का यह ओप्शन है जब हम कोड पर क्लिक करते हैं तो उसका मेनू आ जाता है और उसमें हमें सारी डिटेल डालनी रहती है जैसे कि हम स्मूथ नॉर्मल कर लेंगे आपको कितनी मेश चाहिए अपना अब ही रखेंगे स्मूथ सर्फेस दे दिया अभी इसको ओके क्लिक करेंगे तो यह इसकी स्पीट थोड़ी सी स्लो है पर यह बढ़िया से काम करता है देखिए हमारा मेश काफी बढ़िया हो गया है अभी हम इसको एडिट मोर्न में जाके चेक करेंगे देखिए काफी है चिए अभी हमने पॉर्ट थहन डाला था मैसको कंब भी कर सकते हैं कैसे कि अब्जेक्ट में जाकर वापस में यहाँ पर नहीं ऊसकी जगाल पे हम पंदरहसो कर सकते हैं तो हीन फुर्स हो जाएगा कई यह उर स्मूथ हो गया और यहाँ पर अन्रिशां प्रक्रश कर सकत है कि इसको अभी करीब 500 रखते हैं तो अभी इसको देखिए पुरा का पुरा गायब हो गया क्योंकि इसका मेश साइज हमने बहुत ज्यादा डाउन कर दिया कि एडिट मोड तो आपने जो भी अप्रोप्रियेट अपनी मेश साइज हो उतनी मेश साइज रखके हम बाकी की नहीं रखेंगे इतना ही रखेंगे तो इसको कंट्रोल जेड करके वापस अपने मोड में ले लिजिए तो इस तरह हमें रिमेशिंग करना है और यह अबजेक् इसंदर में हम मेंन्यू diff Believe कर सकते हैं जैसे इसके अंदर मेश है पर अगर आपको अपनी खुद की मेस बनानी है तो बंडर के अंदर ये बना सकते हैं कि कि सतरा बनाना है वो देख लेते हैं सबसे पहले हम यहां ऩी कर देंगे जिसे हम उससे काम कर पाएं यहाँ बिश इसको 4 यह कर लेंगे अभी हमारी डीटेल सைज चार है अभी यह बरेंगे और अपने बरस को बढ़ा कर लेंगी इस Mes नियुकी Aa कि इस तरह का हमने हाथ निकाल दिये अभी हम इसको लियाउट में ले जाने के लिए यहां पर हमारे पास और कोई उप्षिन तो है नहीं पर हम यहां पर ऑब्जेक्ट मोर में जाएंगे अभी इसको में लियाउट मोर में ले ले जाना है तो उसके लिए यहां पर सबसे पहले हम शीफट करके एक डालेंगे इसको ले जाएंगे तो यहां पर प्लस का सिंबोले वहां पर जनरल में अपना लेऊट और अपना नोर्मल लेऊट आ गया अभी यहां पर हुआ इसका मेश बनानी है तो उसके लिए क्या करेंगे सबसे पहले हम एडिट मोड में जाएंगे हमने यहाँ पे एक प्लेन एड किया है तो हम एडिट मोड में जाएंगि यहां पर हम प्लेन दिख रहा impresança को तो इसके लिए पॉली बिल्डिंग का यहां पर एक ओप्शन दिया हुआ है उस पर हम क्लिक करेंगे जैसे हम पॉली बिल्डिंग पर क्लिक करेंगे यहां पर हमें कंट्रोल प्रेस करके क्लिक करने से यहां पर एक डॉट मिलेगा इस डॉट को कहीं भी भी चेंज कर सकते हैं इसका लोकेशन और यह कहीं भी भी शिप्ट हो जाएगा अभी हम यहां पर ऑब्जेक्ट में जाके चेक कर लेंगे अपना व्यूपोर्ट डिस्प्ले है उसमें इ इनफ्र्न को सेलेक कर देंगे ताके हमonneं यहां पर जोंवी काम करें तो यहां पर एक डॉट लगा दिया है अभी हम यहां पर दुसरा डॉट लगाएंगे करेंगे फोस्ते हैं और यहां पर हम यह यहां पर नीचे एक सिलेक्ष करते ही ओप्श strengthening उप्शन आ रहा है जिसको हम क्लिक करते ही यहां पी डूसरा अच्छ ऐस्ट यहां पर हमारे पास there8un में क्लिक जो भी डौर्ड ही और और मर्ज हो जाएंगे हें अपर ऊंपर से कोने गए इसको भी यहाँ पर निकालेंगे और इसको यहाँ पर इसके साथ मर्ज कर देंगे और एक यहाँ से निकालेंगे इसको आगे बढ़ाते जाएंगे थोड़ा देख के करना पड़ता है कर यहाँ उसे रहेता है अ कि अभी यह वट्रीns से उसकों हमाँ कम ज्यादा कर सकते हैं एड़्स्टेबल रहती है कि अ कि कि इसको यह से करके एकदम अपनी पाइप लाइन की शेप में मोड देंगे कि अभी हम इसमें एक और काम कर सकते हैं यहाँ पर जो भी अब्जेक्ट है यहाँ पर हमने क्लिक किया जहाँ पर जो भी अब्जेक्ट है उसको शीफट एड एड़ मोल में जाके सिलेक्ट कर सकते ही शिप प्लस सेलेक्ट और इसको यह प्रेस करके एक्स्क्रूड कर सकते दूसरी साइड ताकि हमारा पुरा का पुरा एरिया कवर हो जाए तो इस तरह से हम पॉली बिल्डिंग पूरे के पूरे ऑब्जेक्ट की कर सकते हैं यह थोड़ा सेंसिटीव टूल है और इसको यूज करना भी थोड़ा मुश्किल है पर इससे हमारा बहुत बड़ा कंट्रोल आ जाता है अपने उब्जेक्ट पे और हम उब्जेक्ट में अपने इससाथ में शेड कर सकते हैं तो इस तरह हम बाकी का भी ऐसे ही करेंगे स्कल्टिंग मौन में हमने जो भी डेटा प्रिजरू किया हुआ है उस डेटा को बेक अप कैसी करेंगे उसके लिए हम लोग अभी एक ओब्जेक्ट बना लेंगे जिसका हम बेक अप लेंगे तो सबसे पहली हमारे पास यह उब्जेक्ट है उसमें से हम एक थोड़ा सा मॉन्स्टर टाइप बना देंगे अब प्रेस करके थोड़ा बढ़ा कर लेंगे स्ट्रेंग्ट बढ़ा लेंगे कर दो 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 कि इसमें बहुत सारी डिटेल सेट कर लेंगे कर दो झाल झाल अच्छे से एक ऑब्जेक्ट बना लेंगे कोई भी ऑब्जेक्ट आप बना सकते हैं यह से ऑब्जेक्ट बना ज़रूर नहीं पर उसमें डीटेल काफी होनी चाहिए मॉइस्टर टाइप बना रहे हैं हमारा मॉंस्टर रेडी है अभी इसको में ले जाएंगे ले जाने के लिए सबसे पहले हम यहां पर ले आउट करेंगी यहां पर प्लस पर क्लिक करने से जनरल आएगा जनरल में चाहेंगे हम ले आउट में ले आउट पर क्लिक करते हैं अपना ओब्जेक्ट ले आउट में आ गया है यहां पर यह बहुत सारी डिटेल्स के साथ है अगर हम बायर फेम में चेक करेंगे तो इसका डीटेल बहुत ज्यादा है तो इसको हमें प्रिजर्व करना है तो इस पर वापस नॉर्मल मोड में आ जाएंगे और इसको शिप्ट डी से डूब्लिकेट करेंगे और एंटर करेंगे अभी अपना जो ओरिजनल ओब्जेक्ट ह का ओक्षन है इसमें जाने से पहले हम लोग दो काम कर लेंगे पहले तो यहां पर एक प्लस का साइन आएगा उसको थोड़ा सकीच लेंगे अब यहां पर नीचे की साइड भी प्लस का साइन ले लेंगे और उसको भी उपर थोड़ा सकीच लेंगे उपर वाली में हम डाले लेंगे shader editor एंड एंड फ्रेस करके उसको बढ़ा कर लेंगे और नीचे वाले में हम डालेंगे image editor अभी यहां पर हम new image लेके normal डाल देते हैं और इसको high resolution के लिए हम 4K में ले जाएंगे इसलिए इसको multiply by 4 कर देंगे दोनों को और आलफा अपना ओन होगा और 32-bit पेस में ओन रखेंगे और इसको ओके कर देंगे तो अपना बहुत बड़ा इमेज आ गया है अभी उसको चोटा कर देंगे थोड़ा सा यहाँ पे फ्रेम ओल में जाके उसको चोटा कर देंगे अभी हमारा जो बेकप डेटा है उसमें बेक टाइप में कंबाइन की जगा हम उसमें नोर्मल डालेंगे और यहाँ पर सिलेक्ट सिलेक्टेड एक्टिव में जाएंगे उससे पहले हम यहाँ पर दो चीज़े एड करेंगे फर्स्ट हम इसमें नोर्मल में पेट करेंगे यहाँ पर नोर्मल में पेट करेंगे और दुसरा यहाँ पर शिप्ट यह वापस प्रेस करेंगे और यहाँ पर डालेंगे इमेज टेक्स्ट यहाँ पर इमेज टेक्ट्चर अमने डाल दिया दोनों डाल दिया अभी shift करके इसको थोड़ा सा घुमा लेंगे और यहाँ पर इसका color है उसको इसके color से connect कर लेंगे और इसमें normal black को select कर लेंगे अभी यहाँ पर अपना जो original है उनको select करेंगे और उनको select करके यहाँ पर वायर फ्रेम में जाएंगे तो हमें idea आएगा कि हमने किसको select किया हुआ है तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो अपना दूसरे नंबर का हमने बना है quad square पहले को down कर देंगे और इसको data में जाएंगे और यहाँ पर remix कर देंगे तो इसको remix करेंगे, remix करने के लिए code में जाएंगे और code में इसका remix कर देंगे और यहाँ पर okay क्लिक करेंगे उससे पहले इसका smooth कर देंगे इसको और यहाँ पर okay पर क्लिक कर देंगे तो अपना mesh smooth भी हो गया और कम भी हो गया तो अभी हम चेक करेंगे तो अपना यह mesh जो दूसरे नमबर का mesh हमने बनाए है copy वह कैसा दिखता है और अपना original map कैसा दिखता है तो अभी दोनों को एक में ही ले लेंगे सबसे पहले हम अपना पुराने वाला मेश सेलेक्ट करेंगे मतलब चिस में सबसे ज्यादा high resolution है और उसके बाद हम अपना shift प्रेस करके दूसरा मेश से उसको भी सिलेक्ट कर लेंगे जो बड़े वाला है तो हमारे दिख रहा है कि हमारा जो दूसरे नमबर का सिलेक्ट किया हुआ है उसके में थोड़ा सा light orange है और जो अपना high मेश है वो dark orange है तो हमने यह से सिलेक्ट कर लिया है अभी यहाँ पे हमने color से color connect कर दिया है अभी हम यहाँ पर देटा में जाएंगे पहले रेंडर में जाएंगे वहां पर उपना एक और इसमें अपना जो भी लेयर था उस लेयर को पहले सबसे पहले एक्टिव लेयर में कन्वर्ट करना पड़ेगा जो हमें error आ रहे हैं यहाँ पे हम object से edit mode में जाएंगे edit mode में यह press करती ही सब कुछ select हो जाएगा उसके बाद you press करेंगे you press करते ही अपने को यहाँ पे smart uv project दिख रहा है तो smart uv project में इसको uv में convert कर देंगी अब इसको backup अच्छे से कर पाएंगे हम इसके लिए फिर से हमें selection में जाना पड़ेगा सबसे पहले अपने को high mesh select करनी पड़ेगी और उसके बाद shift press करके अपनी low resolution वाली mesh select करेंगे अभी इसको back करेंगे प्रेस करेंगे और smart uv project कि इसको कि में convert कर दिया है कि यहां पर अपने पास काफी option है जिसके हमें अभी जरूत नहीं वापस यहां पर जाके कि एडिक मोल में जाएंगे एडिक मोल से object मोल में जाएंगे अभी यहां पर हमने अपना जो high mesh उसको select कर लिया है और low mesh को select करेंगे तो इस तरह का कुछ दिखेगा पर अभी हम high mesh को पहले select करेंगे और अपना कि इसको हमने बेक पे क्लिक करती ही अभी बेकिंग हो रहा है बेकिंग काफी लेंग्धी प्रोसेस है अपने कॉम्प्यूटर की स्पीड के मुत्तबई को थोड़ा सा टाइम लेगी अभी 100 हो रहा है ओके तो हमारा backup हो गया है यह हमारा टूडी में पूरा का पूरा backup हमें मिल गया है अभी यहां पर हम चेक करेंगे कि जैसे ही हम यहां से व्यू मेन्व में जाएंगे जैसे हम यम मेन्व जहां पर अपना लो मेश ऐसा दिखता है और हाई मेश ऐसा दिखता है दोनों हमें दिख रहे हैं अभी हम इसमें कि लाइट एंड शेडर मूर्ड में गए है अभी हम पार्ट टू को सिलेक्ट कर लेंगे और उसको कलेक्शन में एड कर देंगे अभी कलेक्शन में एड करते हैं अभी हम कलेक्शन वन और टू को वन एंड टू प्रेस करके देख सकते हैं तो वन में हमारा हाई resolution वाला दिख रहा है दू में low resolution वाला दिख रहा है इसमें इर QUal बहुत आते हैं आभी क्या करेंगे अभी हम यूष बैकव डेटा के यूज करेंगे तो यहां पे जो नौर्मल दिख रहा हैं अपना शय्ट रेडिटर में उस नौर्मल को अपना शय्टटर के नॉर्मल के साथ हम कनेक्ट करेंगे आरे मिफ्हीर है यहां से रिदिटर में बीiggly yemek नॉर्मल है उस नॉर्मल को अपना नॉर्मल के साथ हो करेंगे तो देखिए अपना बहुत सारा डिफ्रेंस आ गया अगर हम चेक करना है तो वन में अपने को हाई रिजूलिशन देख रहे लो रिजूलिशन देख पर लो रिजूलिशन में अभी बी काफी कोलीट इम्प्रूमेंट हो गया है वन टू वन टू इस तरह से हम पूरा झाल झाल